और अलीगर दोरे पर पिम मोदी ने अलीगर को बड़ी सौगात को दी ही, सौरान उन्होंने जनसभा को संबोधित करते हुए, योगी सरकार की तारीफ करते हुए विरोधियों पर जम कर निशाना साथा। अपना सब कुछ खपा दिया, लेकिन ये देश का दुर्भा के रहा, कि आजाने के बाद ऐसे राष्ट्र नायक और राष्ट्र नाईकाओं की तपस्या, इस तपस्या से देश की अगली पीडियों को परिचित ही नहीं कराया गया। पियमोदी ने बिना नाम लिए विरोधियों पर खासकर सपा पर भी वार किया। उन्होंने कहा कि 2017 से पहले यूपी में किस तरह के घोटाले होते थे ये सब जानते हैं। वो दिन मैं भोल नहीं सकता हूँ। लेकिन यहां उस गती से काम नहीं होता था। ये मैं 2017 के पहले की बात कर रहा हूँ। जैसे होना चाहिए था वैसा नहीं होता था। साथियों यूपी के लोग भूल नहीं सकते कि पहले यहां किस तरह के गोटाले होते थे। किस तरह राज काज को प्रस्टाचारियों के हवाले कर दिया गया था। पियमोदी ने सियम योगी की तारीफ की उन्होंने कहा कि एक दौर था जब यहां शासन, प्रशासन, गुंडों और माफियाओं की मनमानी चलती थी। लेकिन अब वसूली करने वाले माफिया राज चलाने वाले सलाकों के पीछी। आज योगी जी की सरकार पूरी इमानदारी से यूपी के विकास में जुटी हुई है। एक दौर था जब यहां शासन, प्रशासन, गुंडों और माफियाओं की मनमानी से चलता था। लेकिन अब वसूली करने वाले माफिया राज चलाने वाले सलाकों के पीछे है। मैं पीम ने ये भी कहा कि अब यूपी में बहन बेटियां सुरक्षित हैं। आज कोई भी अपरादी अपराद करने से पहले सोबा सोबा सोचता है। चार-पांच साल पहले परिवार अपने ही गरों में डर करके जीते थे। बहन बेटियों को घर से निकलने में स्कूल कॉलेज जाने में डर लगता था। जब तक बेटियां गर वापस ना आये माता पिता के सांसे अटकी रहती थी। जो माहोल था। उसमें कितने ही लोगों को अपना पुस्तेनी गर छोड़ना पड़ा। पलायन करना पड़ा। आज यूपी में कोई अप्रादी ऐसा करने से पहले सो बार सोचता है। माही पीम ने राजा महेंदर पताप सिंग के योगदानों को याद किया। उन्होंने कहा कि राजा सहाब ने अपने जीवन का एक पल आजादी के लिए समर्पित कर दिया था। भारत की आजादी में राजा महेंदर पताप सिंग उनके योगदान को नमन करने का ये प्रयाद ऐसा ही एक पावन आउसर है। वो भारत की आजादी चाहते थे और अपने जीवन का एक एक पल उन्होंने इसी के लिए समर्पित कर दिया था। मैं पियमोदी ने दिवंगत कल्यान सिंग को याद करते हुए कहा कि आज कल्यान सिंग हमारे साथ पूते तो अलीगड की एक नई पहचान को देख कर बहुत खुश होते। मैं आज इस धर्ती के महान सपोत, स्वर्गिय, कल्यान सिंग की अनुपस्थिती बहुत ज़ादा महसूस कर रहा ह। आज कल्यान सिंग हमारे साथ होते तो राजा महेंदर प्रतापसी, राज्य विश्व विद्यालें और डिफेंस सेक्टर में बन रही अलीगड की नई पहचान को देख कर बहुत खुश हुए होते। पिम ने इस मौके पर कहा कि कल तक जो अलीगड लोगों के घरों की सुरक्षा करता था आप लिए अलीगड के भ़ोसे रहते थे। पता है ना क्योंकि अलीगर्ड का ताला अगर लगा होता था तो लोग निस्चिंत हो जाते थे कल तक जो अलीगर्ड ताले के जरिये गरों की तुकानों की रख्षा करता था वो 21 स्थदी में ये मेरा अलीगर्ड हिंदुस्तान की सीमाओं की रख्षा करने का काम करें